नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवे पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के उधगाटन के बाद सीम योगी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी बाइरल हो रहा है जिसमें एक्सप्रेस वे का उधगाटन करने पहुँचे पीम मोदी अपनी स्पीजी से घिरे गाड़ी में बैठे दिखाई दे रहे हैं तो वहीं सूबे के मुख्यमंतरी योगी आधितनात पीम मोदी के गाड़ी के पीछे पैदल चलते नजर आ रहे हैं और यहां तक की उनके आसपास सेक्योरिटी भी नहीं दिख रही जिसके बास से सीम योगी को सोशल मीडिया पर लोग काफी ट्रोल कर रहे हैं पहले ये पूरा वीडियो देखिए उसके बाद आपको बताएंगे पूरी खबर इस वीडियो के वारल हुने के बाद पूर्व सीम अकलेश शादव ने तंज कसा पीम मोदी की गाड़ी के पीछे चलते सीम योगी का वीडियो ट्वीट करते हुए समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अकलेश शादव ने लिखा समाजवादी पार्टी के नेता आईपी सिंग ने भी एक ट्वीट किया जिसमें होने तंज भरे अंदास में लिखा वैसे आज योगी जी का जोश देखने लाइक था अगर प्रधानमंत्री की गाड़ी चलती रहती तो योगी जी पैदल ही गाजी पुर तक पहुंच जाते वहीं पीम मोदी की कार के पीछे चलते सीम योगी की इस तस्वीर पर चुटकी लेते हुए पूर्व रिटाइड आईएस अधिकारी सूरे प्रताप सिंग ने मजाक्या अंदास में कहा वो लाचार सा पीछे दोड़ता रहा आखिर क्यों वहीं एक अन्य पोस्ट पर पूर्व आईएस ने कहा बाबा तो पैदल हो गयो कॉंग्रेस के निता श्री निवास ने भी तंज कसा और श्री निवास बीवी ने लिखा 2022 की तस्वीर फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार